मशकार दोस्तों मेरा नावे विकास सिंग और आप सभी का स्वागत करते अपने टेक्निकल चैनल जिसका नाम है एंडरो गुरुजरुक और फ्रेश यहाँ पर वीडियो लेकर आचू का MIA2 के अपर और हाँ बिल्कुल जो पोको X2 आले हैं जो देख रहे हैं उनके लिए वी पर फोन नहीं है तो देख लिए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर अफिशियल एक्स्टेंडड युवाई का वरिजन इंडरे 10 5 अपरेल के पैचेज हैं तो क्या कूछ यहाँ पर निकल के आता है इस रूम के अंदर और यहाँ पर करनल है जो यूस के अंदर कि स्क्रीन कुछ इस तरीके आपको दिखाय देती है उसके बाद यहाँ पर चलते हैं डिरेक्टली स्टाइल और वाल पेपर के तरफ तो यहाँ पर होप काफी सारे हमको यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिलेंगे तो चलिए एक पर इस टाइल के अंदर देख ले तो इस टाइ लाइप लियाँ पर देखने को मिलता है कि नहीं मिलता एक बाई मैं आपको दिखा दूँगा वह भी कोई दिखके यहाँ यहां पर नहीं है तो यहाँ पर काफी अच्छे से हैं तो यहाँ पर लाइप वाल पेपर का उप्शन जहां था कि सपोर्टिड होना चाहिए एक ब कोई ऐसा option नहीं दिखा दे रहा, इन future दिखाई देगा, तो शायद कहा नहीं सकता, लेकर अब इसके लिए फिलाल तो इसमें कोई option है, ऐसा कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, stock camera आपर आपको देखने को मिलता है, stock camera के अंदर हमको कुछ भी आपर जादा नहीं देखने को मिल या बहुत सारे जो अलग अलग बागी जो camera आते हैं, वो सारे आपको इस चीज़े टेलिग्राम चैनल पर मिल जाएगे, नहीं दिस्क्रिप्शन में लिंक आपको देदूँगा, टेलिग्राम चैनल का, और बागी चीज़े बात करते हैं यहां पर तो बहुत सारे लोगों आप कोई अबर अफिघमा नहीं तैनल तैनल यहां वाली स्पोर्ट करता है, यृण पर काफिसें यहां पर सारे आपो सारे आप्शन मिल जाएंगे, जहां पर आप अने में लृट स्पर सपक्रिन को यहां स्प्रिकन को सप्चेन को यहां वादोख पर नाउन आपको भी री sett कर सकते तो सबसे पहले हम परने status के बारे में देख लेते हैं, जो कि हमको यहां पर देखन को मिलता हैं तो यहां पर आप जो है हैं अपर क्प अच्छे है और simplified ऑत interviews तो आपको यहां पर काफी ज्यादा वह भी नहीं मिलेगी क्या बोलते सेटिंग आप आप वोल्डिक आइकन लगाने चाहते हैं तो उसको भी यहाँ पर डिसेबल कर सकते हैं अपने हिसाब से जो भी आपको करना है वह आप यहाँ पर कर पाएंगे डबल टैप तो स्लीप यहाँ पर आप कुछ इस तरीके से जाएस प्रीप हो पर ओके तो यहाँ पर कुछ घड़बर तो होई यहाँ पर एकदम से लॉग हो गया था फोन आई डोंट नो वाए बट हो गया था तो यहाँ पर आप यहाँ पर टाइटल वगया चेंज कर सकते हैं उपर का मैं नोटिफिकेशन बार दिखाना भूल गयाता है लेकिन यह ब यहाँ पर ऑप तो मिल जाता है आप यहाँ पर बाटन में आ गयप यह और वैसे तो upper side में रहता है है उसके लाव यहाँ पर ap आप MIUI स्टाइल brightness की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा साइज चीजे तो यहाँ पर आपको brightness slider आपको देखने को मिल जाएगा MIUI की तरह तो जिसके आप देख सकता भी यह जो है यहाँ पर बीटा बरजन में है लेकिन काम जो है यहाँ पर कर रहा है तो यह काफी अच्छा option में को यहाँ पर लगा और इसके लाबा काफी सारी आप जो है और भी चीज़ सेटिंग यहाँ पर कर सकते हैं चलते हैं नोटिफिकेशन की तरह तो आप पर आपको रहती है जो हो आप नोटिफिकेशन राइडी एडी इऌने घर मिल जाती है ।कि आप देखन को मिल जाती है जिसके आप यहाँ काफ रूम में हमें है क्पी फाईड़ नहीं और बैटरी चूसेगा और कुछ भी नहीं और इसके लाबुन पर नीटिफिकेशनُ देखने को मिलते हैं Android 10 का फुल सपोर्ट है तो यहां पर आपको Android 10 की जेस्टर देखने को मिलते हैं यहां पर आप नहीं भी बार को भी कंट्रोल कर सकते हैं काफी सारा option आपको power menu को देखने को मिल जाएंगे अब चलते हैं अब बैटरी के तरफ तो बैटरी के बार में भी नहीं कर सकता है वह फिलाल तो काफी हच्छी चल रही है और काफी फास्च चार्जिंग भी आप सपोर्ट करता है ठहरेवाट तक क्की तो आपको यहां फिलाल कोई भी अधिक्कत नहीं मिलेगी मेरे सबसे भी है आप यहां पर 270 और 180 तक कर सकते हैं जो कि एक और अब मतलब काफ़ी सारे कस्टम रोंस पर यह option देखने को मिल रहा है इसके लाब है फ्रेंट से हमको security के अंदर एक नया पिश देखने को मिल जाते हैं जो की एप्रेle security और फीस अनलोग लगा लेता हम पर राय पर आपको कि बताता है किस तरीकी की हम पर हां पर देख लेते हैं सेट कर के किस तरीकी के जो हम union को यहां पर दिखता है face unlock तो यहां पर हो गया काफी अच्छे से और bypass यहां पर done करता हूँ मैं अब lock करता हूँ और यहां पर on करता हूँ तो आप देख सकते कितना fast यहां पर है मतलब मैंने अपना चहरा जोए camera के तरफ कर लिया था तो unlock नहीं हुआ और जैसे ही आप देखिया आप कितना fast होगा पता भी चलेगा तेक सकते हैं आप कितना fast यहां पर face unlock हमको देखने को मिल जाता है इसके अलावा हमको smart lock के अंदर भी शायद तरसे face option नहीं नहीं मिले का इसमें क्योंकि अल्रेटी जो है inbuilt एक face unlock option देख दिया गया है तो काफी अच्छे से यहां पर यह option को इंप्लीमेंट किया गया इसके लावा आप यह बाकि आप अपडेट कर सकते हैं Google Play सिस्टम के अपडेट है यहां पर जो इसको आप अपने आपसे अपडेट कर लेना बाकि शिकरी 25 आपको latest आप देखने को मिलते ही है अब चलते है यहां पर कुछ एक्स्टा पार्ट की तरफ यहांने शाओमी एक्स्टा पार्ट जो भी है यहां पर इनकी तरफ तो यहां पर आपको audio amplify भी मिलता है जहां पर आप अपने headphone और mic के जो है volume को gain कर सकते हैं उसके लावब आपको display color calibration का option भी देखने को मिलता है जहां पर आप जो है अपने हिसाब से इसको set कर सकते हैं by default मेरे साफ से ठीक ही है तो मुझे यहां पर कोई दिककत तो नहीं होने वाली है उसके लावब यहां पर Xiaomi dose का option देखने को मिल जाता है जहां पर ambition display का option को देखने को मिलता है जहां पर आपको कि कहते हैं आप जब अपने phone को ठाते हैं hand wave करते हैं तो यह सारे adjusters आपको देख चीजों के लिए मतलब अगर गेमिंग कर रहे तो इसको gaming में सेट कर सकते हैं अगर अगर अपको अपनी battery बचानी है तो battery में extreme battery में आप इसको कर सकते हैं और balance करके भी जो आप यहां पर इसको रख सकते हैं अपने अपने हैसाब से mean answer भी आपको यहां ही पर मिल जाता है mean sound enhan और इसके लाबा flip cover to wave cup यानि जब आपने magnetic cover को अठाते हैं अगर आपने magnetic cover लगा रहा है तो यह काम आपके आ सकता है system gestures की तरह आपको normally वही gestures की सारे option देखन को मिल जाते हैं और वाकि सारे options तो सारे same हैं तो video आप लंबा बन गयाते हैं आपर फटा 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 चलते हैं औ देख लेते कि कैसे इस रोम को install यहां पर करना है so friends यहां पर TWRP के अंदर बूट करने के लिए आपको सबसे पहले कुछ चीजों की ज़रूद होगी अगर पहले से आपके फोन के अंदर TWRP flashed है यानि पहले सी है तो कोई दिक्कत यहां पर आपको नई होने वाली है otherwise आपका bootloader unlock होना चाहिए साथ में आपका यहां पर अगर आप stock room में तो आपको थोड़ी सी यह वाइप करना को भी ज़रूद पड़ेगा यहां पर जो कि आगे मैं आपको बताऊंगा और इसके लाबा कुछ files कि यहां पर आपको ज़रूद पड़ेगी जो कि TWRP image file zip file और यहां पर room हमारे extended UI room इसके लाबा हमें को चाहिए है यहां पर DFE यानि disable encryption, disable force encryption भी हमको चाहिए होगा और इसके लाबा काफी सारी चीज़े हैं तो यह 3-4 चीज़े हमको फाइल चाहिए हैं तो 4 फाइल से हैं total वें वैसे देखा जाए तो और पूरा प्रोसीजर मैंने पहले अपने TW इंस्टोलेशन वाले बदा रखा है वो दूसरे फोन के लिए था और सारी फाइल से आपको इसी वीडियो से डाउनलोड करनी है और यूस कर सकते हैं आप जो वीडियो पुराना वाला वीडियो किस तरीके से बूट करना है वो आप उस वीडियो में देख सकते हैं लेकिन आप इसी की स्तमाल करना जो नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक दे रहा हूं आपको ठीक है तो सबसे पहले आपको बूट करने के लिए यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर पावर बटन और यहाँ पर वॉल्म अप बटन दवाना है अगर आपकी पहले से ही जो है टी डोलो रप के लिए सबसे पहले हमको यहाँ पर यहाँ पर देख लेना अपना current current slot ठीके current अभी मेरा बी है वाइप में जाना है अगर आप स्टॉड रूम से यहाँ पर वाइब यहाँ दवान है आपको भाइब कर लेना पूरा डेटा उसके बाद आपको आपीस अपने computer में से ट्रां इक system के है और data को यहां जो है remove कर देना, अगर जैसे कि मैंने आपको बूला अगर आप stock ROM से आ रहे हों तो आपको internal भी यहां पर wipe करने की ज़रूरत पड़ेगी, अगर यहां पर आप stocks नहीं आ रहे हैं तो आपको यहाँ पर internal wipe करने के कोई ज़रूरत नहीं है तो मैंने पहले से ही मैंने आपको बताए मैं pixel experience में था तो अब मैं जा रहा हूं extended ui पे तो मुझे यहां पर कोई ज़रूरत नहीं है इंस्टार इंटर्णल को यहां पर flash करने की यहां पर delete करने के लिए wipe करने के लिए तो यहां पर simply मैं swipe to wipe कर दूँगा और wipe करने के बाद कुछ इस तरीके से जो मेरे data सर जो है बहुत ही प्यार सिर्फ यहां पर flash हो जाने वाली है तो मिलते हैं आपर room flash होने के बाद तो friends जैसे के आप दे सकते हैं आपर done हो गया हमारा यह successful हो गया हमारी installation उसके बाद friends आपको करना क्या होगा यहां पर simply जैसे के आपको पता है हर wipe के बाद हमारी TWRP ऊड़ जाती है तो हमको TWRP installer ziv file ziv file ध्यान रहे image file नहीं ziv file को आपको download करना है अपने internal storage पे रखना है और यहां से उसको भी simply flash कर लेना है simply flash करने के बाद यहां पर काफी जल्दी हो जाती है flash कोई दिक्कत यहां पर हमको नहीं होने वाली है तो यह TWRP को boot करने का video मैं पहले बना चुका हूँ तो मैंने इसमें नहीं बताया इसलिए और यहां पर zip installation भी हमें और जैसे कि मैंने आपको कहा था है आप पर current slot check कर लेना अगर B में हो तो आपको A select करना है और अगर A में हो तो आपको B select कर लेना है I hope आपको समझ में आ गया होगा तो मेरे में यहां पर B दिखा रहा है तो मैं इसको यहां पर A कर लेता हूँ यह करने के बाद friends यहां पर simply जो हमको कुछ भी नहीं करना है आपको reboot में जाना है और यहां पर recovery के अंदर वापिस बूट कर लेना है और यहां पर लिखाएगा no OS installed तो ध्यान रहा है कि TWRP के बाद करना है क्योंकि TWRP हमारी उड़ चुकी थी हमने दुआर से flash कर ली है यार मेरा internal storage कहा गया मेरा तो यह रहा तो जैसे कि आप देख सकते हैं आपर अब एक last file हमको flash करनी होगा है disable for increase and travel तो इसको में आपर simply कुछ इस तरीक इस जाए flash कर ले तो इतना ही हमको इस roam के अंदर करना था और इसके बात simply आप यहाँ पर reboot में जा सकते हैं और बिलकुल अब आप system पे भी boot कर सकते हैं तो मैंने यहाँ पर system में boot कर लिया है तो देखते हैं कितनी दिर में यहाँ बूटिंग मतलब 102 minute लगते हैं जादा नहीं यहाँ बूटिंग के अंदर तो यहाँ पर पता नहीं क्या चक्कर हो गया है शायद गूगल ही है इसका भी I think बूटिंग लोगो तो फ्रेंड्स यहाँ पर boot हो चुके हमारी screen और यहाँ पर जैसे के देखा काफी simple यहाँ पर बिलकुल पिक्सल वाले पिक्सल वाले की तरह ही जो है यह भी boot होई और इसके अंदर कोई ऐसा हो हमको कोई अलग सा लोगों नहीं दिखाए देगा कोई ऐसा बूट लोगों को नहीं दिखाए दिया तो यहाँ पर फटाफट से लेगा लिया तो देख सकते हैं फ़र्स्ट बूट कुछ इस तरीका हमको दिखाए दे रहा है तो यहाँ फटाफट से एक पर यह अनलॉक कर देख लेता हूं कि फिंगर्पिंट कितना तेज है सका बैटरी भी यहाँ पर खतम उन्हें आई और हमारा वीडियो बी टेंशन के कोई बात नहीं तो काफी अच्छे से और काफी फास्ट यहाँ पर रूम है देख सकते हैं कुछ फ़र्स्ट लूक इस तरीक के का है यहाँ पर हम सेटिंग अंदर ले चलता हूं आपको simply और यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर मैं थोटा नीचे करता हूँ और देख सकते हैं आप एकस्टेंड यॉइज फ्लैश हो चुक है ऑफिशियल है आपको इसके अंतर सारे जो अप्डेट देखने को मिलने वाले कोई दिक्कत में आप आपको नहीं होने वाली है आई होब आपको यह वीडियो पसंद आयोगा वीडियो पसंद आया तो अपली चैनल को संस्क्राइब कर ले वीडियो को ज़रू से आपने लाइक करने कोमेट करके सुरूर बिदाने वीडियो कास रहा मिल दे एगली वीडियो में